नमस्कार एटो जेट डिशश उशा कोरजानी में आप सब का स्वाकत है आज इस वीडियो में आपके साथ रेसिपी शेर नहीं करूंगी आपको तो पता ही है मैं आपको भी फैमिली मानती हूँ तो कल था मेरा जनम दिन बर्दे था कल मेरा तो मैंने जो जो किया तो सोचा तो मैंने यह केक बनाए थे इस तरह से अब देखे मेरा नाम उशा है तो मैंने इस बार सोचा कि चार तरह के मनला चार अलग अलग पूरे वर्ट लेटर के केक बनाए मैंने उसे कट किया पूरी फैमिली के साथ मस्त इंजॉई किया फोटोस क्लिक किये थोड़ा सा डांस कि तो बस ऐसे करके रात हमारी अच्छे से गई फिर उसके बाद जैसे हम सुबह को उठे तो मेरे प्यारे हजबिन ने मुझे सप्राइज दिया यह बढ़िये से कैफे में गए बुक किया था उन्होंने और देख सकते कितना सुदंदर सा डेकोरेशन है साथ ही साथ में यह ए अच्छे से सेलिबरेशन किया थोड़े बहुत रील भी बनाया मेरी इंस्टाग्राम में जाकर देख सकता है और मुझे यह डेकोरेशन इतना बढ़िया लगा ना तो बस इस तरह से सेलिबरेशन हुआ अब देखिए कितने भी मज़े कर ले पेट भूजा तो पहले तो बस इस तरह से हमने अच्छे सेलिबरेशन किया फोटोस फोटोस क्लिक किया और यह कैफे इतना बढ़िया था ना इतना मज़ा आ रहा था ना हम चारी थे बड़ बहुत मज़ा आया तो बस इस तरह से आप देखिए कितने बढ़िया बढ़िया कितना सुन्दर सुन्दर है उस नहीं दो नहीं तीन नहीं 101 प्लस आइटम्स थी यहाँ पर आपको चाट मीठा साउथ इंडियन मैक्सिकन इटालियन पीजा सबसे खास था यह बार्बिक्यू मतलब बर्देग पर इतना अच्छा अच्छा और हमें क्या चाहिए धेर सारी ब्लेसिंग अच्छा अच्छा खा यह हैपी बर्दे मी तो अपने बर्दे पर आप भी बहुत सारा इंजोई कीजे क्योंकि एक बर्दे ही है मतलब हर दिन तो हम खुश रहते ही रहते हैं पर बर्दे पर जो खुशी मिलती है न वो कुछ अलग होते हैं बले हम कितने भी बड़े हो जाए तो बस इस तरह से ध देर सारा खाना खाकर मतलब 101 प्लस आइटम थी मतलब समझी सकते हैं देर सारा खाना खाया सबकी ब्लेसिंग्स ली और हाँ जो यह केक था यह बिना अंडे बिना अवन का मैंने जो सेलिब्रेशन में मैंने कट किया था तो इसकी रेसिपी अपलोड हो चुकिये तो आप जा कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताए थांक यू फर वाचेंग